हम लोग बारहवीं क्लास के चैप्टर फाइव पढ़ रहे हैं बायोलॉजी में, जिसका नाम है principles of inheritance and variations. इसमें हम लोग 5.2 का कुछ पार्ट पढ़े हैं, जिसका हेडिंग था Inheritance of one gene, एक जीन कैसे इनहेरिटेंस होता है, इसके बारे में हम लोगों ने थोड़ा पढ़ा कि मेंडल ने पी में किस तरह का एक्सपेरिमेंट किया है। उसी में हम लोग आगे देखते हैं कि एक ब्रिटिश ब्रिटिश जेनेटिस्ट थे, उनका नाम था पन्नेट, और उन्होंने जो एक फॉर्मूला दिया उसको Punnett Square बोलते हैं। उनका नाम क्या था? रेजिनाल्ड सी पन्नेट, पूरा नाम यह है। ये ब्रिटिश थे, मतलब ब्रिटेन के थे, जेनेटिसिस्ट। इन्होंने एक डायग्राम बना करके इसी मेंडल के इनहेरिटेंस थ्योरी को समझाने का प्रयास किया। सो ए डायग्राम, डायग्राम बगल में बना हुआ है, इसको हम लोग समझेंगे। और ये क्या है जिसको Punnett Square कहे, स्क्वायर क्यों कहे, स्क्वायर का क्या फॉर्मूला है, क्या कॉन्सेप्ट है। स्क्वायर का मतलब होता है ऐसा आकृति जिसकी लंबाई और चौड़ाई बराबर हो। तो यहाँ पर हमको जो फिगर दिख रहा है, तो दो घर ऐसे है तो दो घर ऐसे है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जितनी लंबाई उतनी चौड़ाई। तो ये क्या आकृति है, स्क्वायर का। इसको किसने दिया, पनेट ने, तो उसके नाम पर Punnett Square हुआ। इसमें वही जो क्रॉसिंग का थ्योरी है, गैमेट्स कैसे क्रॉस ओवर होता है उसके बारे में बताया गया। जैसे देख लो, पहले फिगर को ही समझ लेते हैं हम लोग। ये पेरेंट्स है और वो ट्रू ब्रीडिंग है, मतलब प्योर पेरेंट है वो, उसमें दोनों जो एलील होता है वो जीन का दो करेक्टर वाला वो सेम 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 है। जैसे कोई हम टॉल प्लांट लिए, पी लिया गया था तो दोनों कैपिटल टी है, मतलब दोनों लंबा लंबा है उसका दोनों एलील। मतलब इसको अगर सेल्फ पॉलिनेट पॉलिनेट होने दे, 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 देते रहें तो हमेशा ये लंबा ही होगा। उसी तरह से एक ड्वार्फ प्लांट लिए, उसमें हमेशा वो नाटा ही होते रहेगा। तो ऐसे दो पेरेंट्स लिए, दो पेरेंट लिए तो इसका दोनों टी अलग होगा कि नहीं, गैमिट बनेगा तो गैमिट कैसे बनता है, गैमिट बनता है मियोसिस डिवीजन से। मियोसिस डिवीजन में आधा आधा हो जाता है, हिंदी में इसीलिए इसको कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन, मतलब आधा होकर के उसका सूत्र जो है, सूत्र मतलब गुण सूत्र, जो उसका जीन है वो डीएनए, वो हाफ हाफ हो जाता है। तो ये टी ये टी अलग अलग हो गया, ये इसका भी दो टी अलग अलग हो गया। अब ये क्रॉस करेंगे तो ये कैपिटल ये स्मॉल, ये टी टी हो गया कि नहीं, कैपिटल स्मॉल। फिर इसमें देखेंगे ये कैपिटल ये स्मॉल, टी टी हो गया। फिर इसके साथ देखेंगे ये कैपिटल ये स्मॉल, ये ये टी टी, यहाँ भी सेम। तो ये हुआ पहला बार इसका एक गैमिट जो बना capital T capital T small T small T, ये दोनों गैमिट है, इसका दो इसका दो। और इसको जब क्रॉसिंग कराए तो एफ वन जनरेशन ये बच्चे पैदा हुए, और ये कैसा हुआ, सब टी टी वाला हुआ। मतलब ये कैसे होंगे, सभी लंबे वाले होंगे, क्योंकि कैपिटल टी स्मॉल टी को छिपा देता है, रिसेसिव होता है ये एक छोटा वाला टी, और सो क्या करता है, कैपिटल टी। तो कैपिटल टी चारों में है कि नहीं, इसका मतलब इसके चारों बच्चे कैसे होंगे, लंबे लंबे। ये एफ वन जनरेशन में शो हो गया। मेंडल ने भी यही कहा था और यहाँ पनेट ने भी यही कहा, कहने का तरीका अलग हुआ। फिर इसमें से जब ये ही पैदा हुआ यहाँ पे, तो इसमें फिर सेल्फ पॉलिनेशन किया गया, तो दो पेरेंट लिए फिर इससे, तो ये एफ वन प्रोजेनी जो मतलब एफ वन का जो बच्चा हुआ वो कैसा हुआ, कैपिटल टी स्मॉल टी वाला। इसके बीच में क्रॉस कराए तो दोनों यही ना रहेगा, capital T small T capital T small T. इसके तो इसमें जब सेल्फ पॉलिनेशन कराए, मतलब किसी एक को मेल रखे किसी एक को फीमेल रखे, एक का पोलन ग्रेन एक का एग में फर्टिलाइज कराए तो क्या हुआ ये देखेंगे हम, और वो एफ टू जनरेशन का प्रोजेनी बनेगा। तो इससे जो गैमेट बनेगा अर्धसूत्री विभाजन से, मियोसिस से, तो दो पार्ट बनेगा, तो क्या क्या बनेगा, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी बनेगा, एक कैपिटल एक स्मॉल हो गया। इससे भी सेम ऐसा ही कंडीशन होगा, एक कैपिटल एक स्मॉल। तो इसका जो गैमेट बना इस तरह से बना और इस तरह से कैपिटल टी स्मॉल टी। ये स्क्वायर में, स्क्वायर में क्या होता है, स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया ऑफ स्क्वायर, भुजा स्क्वायर ए स्क्वायर, मतलब दोनों को गुना करते हैं इसलिए भी स्क्वायर कहा गया। तो ये गुना दोनों कर दो गुना, तो टी टी कैपिटल टी दोनों हो गया। इसमें देखो कैपिटल टी स्मॉल टी हो गया, यहाँ पर देखो स्मॉल टी कैपिटल टी क्या होगा, टी टी, और यहाँ पर स्मॉल टी और स्मॉल टी दोनों स्मॉल टी हो गया। तो यहाँ पर क्या फॉर्मूला दिख, कैसा दिख रहा है, दिख रहा है कि एक जो घर बना है वो दोनों कैपिटल वाला बना है, एक घर जो बना है दोनों स्मॉल वाला बना है, और दो घर ऐसा बना है जिसमें capital small capital small T है। तो यहाँ क्या शो करता है एफ टू जनरेशन में, ये शो करता है फिनोटाइप और जीनोटाइप से देखेंगे। अब फिनोटाइप में ये तो लंबा होगा ही गारंटी के साथ, ये भी लंबा होगा क्योंकि लंबा था, ये भी लंबा होगा क्योंकि ये लंबा था, तो ये जो है ये पेरेंट की तरह हुआ और ये दोनों एफ वन जनरेशन की तरह हुआ लंबे, ठीक है। तो तीन हो गए लंबे लंबे और एक हो गए नाटे, नाटा बीच में से गायब था, F one generation F two में नाटा एक निकल गया, तीन लंबा हुआ। तो हम लोग रेशियो देखते हैं, तो फिनोटाइप रेशियो जो है एफ टू जनरेशन में वो क्या हुआ, टॉल अनुपात ड्वार्फ में देखेंगे तो तीन अनुपात एक। फिनोटाइप, फिनोटाइप जो शो होता है, जो दिखता है बाहर से, तो तीन लंबे हो गए एक नाटे, तो तीन अनुपात एक हो गया। इसी को हम कह सकते हैं तीन प्लस एक कितना हुआ, चार, तो थ्री फोर्थ लंबा और वन बाय फोर्थ नाटा। तो ये इसका रेशियो, ये बटे में भी ऐसे लिखाता है और सीधा सीधा ऐसे लिखाता है, दोनों एक ही चीज़ है। अब जीनोटाइप रेशियो देखेंगे तो क्या होगा, जीनोटाइप में कैपिटल टी वाला अलग, कैपिटल स्मॉल वाला अलग और स्मॉल वाला अलग, तो तीन तरह के यहाँ पर वैरायटीज हैं इसमें से। तो ये एक प्रकार है, तो वन, ये कैसे कितना है इस तरह का कैपिटल टी स्मॉल टी वाला दो, तो ये दो, और ये कितना है एक, तो one is to two is to one, ये इसका रेशियो जीनोटाइप रेशियो बना। इसी को फिर बटे में कैसे लिखते हैं, जोड़ करके एक दो एक तीन एक चार, तो एक बटे चार, और इसको भी एक बटे चार, और इसको दो बटे चार लिखेंगे तो कट जाएगा ना, तो एक बटे दो हो जाएगा। तो इसका रेशियो क्या हुआ, इस तरह से बोल सकते हैं one is to two is to one, या वन बाय फोर और वन बाय टू और वन बाय फोर, ये बोल सकते हैं। वन फोर्थ हाफ वन फोर्थ, ये रेशियो इसका हुआ। इसी को पनेट ने समझाया, ये स्क्वायर के रूप में। स्क्वायर पर रखने से आसान होता है लिखने में। कभी-कभी क्रॉसिंग करते हैं, एग्जाम में बना रहे हैं, भूल जाते हैं, तो कई गलती हो गया, रेशियो याद नहीं रहता है। अगर ऐसे बना लेंगे तो याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तुरंत समझ जाएंगे। अब हम लोग थ्योरी में देखते हैं कि कैसे क्या कहा गया है। Punnett Square ये क्या है, to understand a typical monohybrid cross. Punnett square जो किस लिए है, मोनोहाइब्रिड, एक ही लक्षण वाले, एक ही gene में जब उसके एलील के बीच में हाइब्रिडाइजेशन कराया जाता है, क्रॉसिंग कराया जाता है, तो उसको समझने के लिए ये जरूरी है। तो मोनोहाइब्रिड मतलब एक लक्षण वाले क्रॉस है, बिटवीन किसके किसके बीच में, true breeding tall and dwarf plant. True breeding है, दोनों कैपिटल टी वाला और दोनों स्मॉल टी वाला, ये ट्रू ब्रीडिंग है।
रिसेसिव पेरेंटल ट्रेट, जो पेरेंट का ट्रेट था, जो लक्षण था रिसेसिव, जो छिपा हुआ, छिपा हुआ कहाँ था? एफ वन में, एफ वन जनरेशन में छिपा हुआ था नाटा वाला। इज एक्सप्रेस्ड, वो एक्सप्रेस होता है विदाउट एनी ब्लेंडिंग, बिना कुछ मिश्रण के, कुछ मिश्रण उसमें नहीं होता है। जैसा नाटा, ये नाटा निकला ना यहाँ पे ड्वार्फ, वैसा ये वैसा ही था जैसा ये इसके पेरेंट में ड्वार्फ था। ये नहीं हुआ कि इसके साथ रहा एक जनरेशन में तो थोड़ा सा उसमें मिक्स हो गया होगा, ऐसा नहीं है। वो जैसा का वैसा ही था बिना मिक्सिंग का। तो वही कहा गया विदाउट एनी ब्लेंडिंग, किसमें? In F two generation. F two generation में शो हो गया, एफ वन में जो रिसेसिव था बिना किसी मिलावट के। रीजन फॉर that, इसका क्या कारण था? इसका कारण है is when the tall and dwarf plant, लंबा और नाटा जो प्लांट था, प्रोड्यूस गैमेट्स, जब वो गैमेट को प्रोड्यूस कर रहा था, जब प्रोडक्शन करता है ना गैमेट का, तो कैसे करता है? बाय मियोसिस, मियोसिस डिवीजन से वो सेपरेट हो जाता है, मिलता नहीं है। The alleles of the parental pair, parental pair में जो कैपिटल टी है या स्मॉल टी है या कैपिटल और स्मॉल टी है, वो क्या होता है? सेपरेट हो जाता है। सेपरेट और सेग्रीगेट, सेपरेट होना, अलग होना को ही बायोलॉजी में सेग्रीगेट वर्ड दिया गया। दोनों का अर्थ सेम ही है। फ्रॉम ईच अदर, आपस में जो जुड़ा हुआ रहता है वो अलग हो जाता है। And only one allele is transmitted, और एक गैमेट में एक ही एलील ट्रांसमिट होता जाता है। एक बच्चे में या तो लंबा वाला जाएगा या छोटा वाला जाएगा, दो में से ये दोनों किसी में नहीं जाएगा। इससे एक माँ एक बाप होता है ना, तो दोनों से एक एक जाएगा, एक ही से गैमेट नहीं जाएगा। तो इस तरह का ये कॉन्सेप्ट है, दोनों से जाएगा, एक ही जाएगा, दो है तो वही कहा गया only one allele is transmitted, एक ही एलील ट्रांसमिट होता है टू ए गैमेट, एक गैमेट में एक ही एलील जाएगा। इट इज रैंडम प्रोसेस, ये गिन करके नहीं होता है, रैंडमली होता है, कोई भी कहीं चल गया। So 50% chance of a gamete containing either allele. मान लो यहाँ पर जो एक स्मॉल एक कैपिटल है ना, इसमें से यही यहाँ रहेगा, ये गारंटी नहीं है, कोई भी आ सकता है। तो इससे क्या होगा, प्रोबेबिलिटी क्या है, संभावना क्या है दोनों का, 50%, या तो ये या तो वो। हम एक सिक्का उछालते हैं तो हेड होगा कि टेल होगा, इसका क्या संभावना है, क्या बताएंगे, 50%। क्या बोलेंगे, या तो ये हो सकता है या वो हो सकता है। ऐसा नहीं कह सकते कि हेड होगा, कितना परसेंट चांस है 51, इसका मतलब गारंटी के साथ बोल रहे हैं 51 टेल ही आएगा या हेड ही आएगा, तो ये चांस नहीं है, एकदम आधा आधा दोनों का बराबर चांस है। 50% चांस होता है आइदर एलील के आने का, कि ये एलील आएगा या ये एलील आएगा। गैमेट्स, गैमेट्स कौन कौन सा हुआ, या तो capital T and small T. Do fertilization, fertilization वो करते हैं कैसे, through the pollen, pollen grain से और एक से करते हैं प्लांट में। तो बायोलॉजी में जो लिखते हैं मेल फीमेल, इसका एक सिंबॉलिक तरीका है। क्या सिंबल है देख लो, ये चीज़ नया सीख लो। ये होता है पोलन क्या है, मेल की फीमेल बताओ, पोलन ग्रेन क्या है, मेल है, तो ये मेल का सिंबल है, ठीक है। और इसको ये अंदाजे में बोले, एंड the egg, egg अंडा जो है वो मेल है फीमेल है, फीमेल है, फीमेल ये है, इसका सिंबल ये है। From male and female parents, ये रिस्पेक्टिवली है। ये मेल के लिए पहले लिखे तो यहाँ मेल, ये फीमेल के लिए लिखे तो वो फीमेल, अंडा फीमेल में होता है, ये कंफर्म हो गया। अब एक और सिंबल याद रखना, ये गोला जीरो जो है दोनों में है ओ, और ऊपर की ओर है तो मेल और नीचे की ओर है तो फीमेल। ऊपर में है तो एरो बनेगा, नीचे है तो प्लस बनेगा, ये भी अंतर है। तो ये सिंबल है, कहीं भी ये मेडिकल टर्म में लिखा जाता है। कहीं अगर ऐसा खाली लिख दिया तो क्या मतलब हुआ, फीमेल हो गया, ये एक नहीं फीमेल हुआ। अगर किसी डॉक्टर के पैड पर ऐसा लिखा हुआ है तो मेल फीमेल समझ लो कि ये फीमेल के पेशेंट फीमेल है, समझ गया। वहाँ टर्म पूरा पूरा, पूरा लिखा नहीं जाता है। इस तरह से ये चीज़ यहाँ पे बता दिए गए। ये जो रेजिनाल्ड सी पनेट थे, ये ब्रिटिश साइंटिस्ट थे, ये हम लोगों ने देख लिया है। सो ए डायग्राम, इन्होंने एक डायग्राम शो किया। डायग्राम को ग्राफिक कहते हैं, ग्राफ में बनाने में आसान होता है, तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन था ये ग्राफ में बनाने के लिए। टू कैलकुलेट, ये क्यों बनाया गया, कैलकुलेशन करने के लिए, कुछ निकालने के लिए। क्या, the probability of all possible genotype, probability क्या है, क्या संभावना है, कितने तरह का बन सकता है, इसको बताने के लिए कि इतना तरह का ही बन सकता है, इससे ज़्यादा टाइप नहीं हो सकता है। कितनों भी क्रॉसिंग कराया जाए, इससे बाहर या इससे अलग टाइप का कोई और जीनोटाइप नहीं बन सकता। ऐसा कोई प्रोजेनी, ऐसा कोई ऑफस्प्रिंग नहीं होगा, कोई बच्चे नहीं होंगे जिसमें इससे अलग उसका कॉम्बिनेशन बनेगा।
यही कहने के लिए, यही शो करने के लिए बताया, इससे बाहर नहीं जाएगा, इसी स्क्वायर में रहेगा। ऑल पॉसिबल, यही कहा गया, to calculate the probability of all possible genotype. Gene type जो है वो ऑल पॉसिबल है, सभी पॉसिबल यहाँ पर दिखाया गया। Of offspring in a gamete cross, gamete को जब क्रॉस कराते हैं तो जितने पॉसिबिलिटी है यहाँ पर शो कराया गया। The possible gametes are written, जो जो गैमेट बन सकता है उसको इस टी से देखो, दोनों कैपिटल टी है तो यही ना गैमेट बनेगा कि कुछ और बन सकता है, ये है तो यही दोनों अलग होगा और कहाँ से क्या आएगा। तो यही कहा गया कि ऑल पॉसिबल जो है लिया गया यहाँ पे। The possible gametes are written लिखा गया इसमें, इस फार्मूला में कहाँ लिखा गया, ऑन टू साइड्स, दो साइड में लिखा गया है। स्क्वायर में, वर्ग में कितना भुजा होता है, चार भुजा, चारों भुजा पर लिखा है, एक ई भुजा पे एक ऊ भुजा पे, दो ही भुजा पर लिखा गया, वही कहा गया on two sides, usually the top row and left column. ये टॉप रो है, ऐसे जब चलता है तो रो कहते हैं, ऐसे चलता है तो उसको कॉलम बोलते हैं। तो ये कॉलम हो गया और ऐसे रो, तो टॉप रो और लेफ्ट कॉलम, इस पे ये लिखा गया है नाम, heading, usually the top row and left column. After random fertilization, fertilization randomly होता है। The resultant zygotes, इससे जो जाइगोट बनता है दोनों के मिलने के बाद, can be of the genotype, उसका जीनोटाइप क्या होगा जो मिलके बना, कैपिटल टी कैपिटल टी वाला होगा, या तो कैपिटल टी स्मॉल टी वाला होगा, या दोनों स्मॉल टी होगा, मतलब तीन टाइप के ही बनेंगे, है ना, इससे अलग और कोई टाइप नहीं बनेगा। एक्सटर्नली, बाहर से जो दिखता है, जो फिनोटाइप है वो बता रहा है अब, it is not possible to distinguish. हम लोग देख लीजिए जीनोटाइप फिनोटाइप समझ गए। अब आगे कह रहा है कि ये पता करना it is not possible, ये पॉसिबल नहीं है। क्या नहीं पॉसिबल है? टू डिस्टिंग्विश, अलगाव करना, अलग अलग पता करना, क्या, between plants with the genotype capital T capital T and capital T small T. मतलब क्या है कि एफ टू जनरेशन में तीन को जो लंबा लंबा निकला, इस तीनों प्लांट में कौन कैपिटल टी कैपिटल टी वाला है, कौन कैपिटल टी स्मॉल टी वाला है, ये पता करना मुश्किल है। सब एक ही जैसा लगता है, सब लंबा ही है।
जीन जब में चेंज है ना, बाहर से चेंज कुछ नहीं है। कैसे पता करेंगे इसको कि कौन ये ट्रू ब्रीडिंग है, कौन ये हाइब्रिड है? ये हाइब्रिड ना हुआ, इसमें मिक्स, मिश्रण लगा हुआ है। तो इसको पता करने के लिए कुछ तो सिस्टम होगा, वो सिस्टम भी इन्होंने बताया, तो वो उसकी चर्चा आगे करेंगे। ये कहा गया it is not possible to distinguish between plants with the gami genotype capital T capital T and capital T small T. ये वाला में यानी ट्रू ब्रीडिंग और हाइब्रिड में टॉल जो प्लांट है इसमें चेंज क्या है, क्या डिफरेंस है, कौन अलग-अलग है, ये पता करना मुश्किल है। Within the genotypic pair of capital T small T only T is expressed. अब इसमें कह रहा है कि ये जो हाइब्रिड है इसमें कैपिटल टी ही एक्सप्रेस्ड हो रहा है, दिख रहा है। So capital T is dominate, ये डोमिनेट कर रहा है किस पर, over the other allele small T, small T को ढक रहा है वो। Due to this dominance of one character, इस कारण से क्या कि एक करेक्टर किसी पर हावी हो रहा है, प्रभावी हो रहा है, ओवर the other दूसरे पर, ऑल एफ वन और टॉल। एफ वन में सभी लंबे क्यों हो गए, क्योंकि एक करेक्टर जो है वो डोमिनेट कर था। अब जीनोटाइप रेशियो के लिए एक फॉर्मूला बनाया गया जो मैथमेटिक्स का फॉर्मूला है, जीनोटाइपिक रेशियो को शो करता है, वो मैथमेटिकल फॉर्मूला है A X plus B Y पर whole square. A plus B पर होल स्क्वायर पढ़ते हैं ना, क्या फॉर्मूला है, A square plus two A B plus B square है ना। वो फॉर्मूला यहाँ पर कैसे सेट होता है इसको दिखाया है। इसी को कहते हैं binomial expression. Gametes bearing genes capital T and small T in frequency of half, half number में अगर लेते हैं तो ए हो गया हाफ, चूँकि फ्रीक्वेंसी है नंबर, और एक्स ले लिए कैपिटल टी और वाई ले लिए स्मॉल टी, स्क्वायर कर दिए। स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, इसको दो बार गुना करेंगे, half capital T small T plus half small T, ये हो गया। इसी को दोबारा लेके into half capital T plus half small T multiply करेंगे तो ए स्क्वायर, ए स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, ये जो आधा स्क्वायर होगा कि ना, टी टी दो हो जाएगा, टी स्क्वायर करेंगे, यहाँ टी टी लिख दिए कैपिटल टी, वन बटे टू का स्क्वायर कितना हुआ, वन स्क्वायर वन और टू स्क्वायर फोर, वन बटे फोर स्क्वायर। उसी तरह से अब ये दोनों को टू इंटू होता है ना, A plus B two into two A B ये होता है ना, तो ये दोनों को गुना करेंगे और टू से भी गुना करेंगे तो दो दो कट जाएगा, तो ये कैपिटल टी बच गया, कैपिटल टी स्मॉल टी और हाफ रह जाएगा, तो capital T small T half इसके साथ लगा दिए। आगे जो है ये इसका भी होता है ना बी स्क्वायर, तो फिर ये वन बटे फोर और टी टी हो जाएगा स्मॉल टी में, वन बटे फोर टी टी, ये इसको एक्सप्रेस करता है। अब देखो इसको वन बटे फोर हुआ था ना capital T, capital T small T one बटे टू हुआ है ना, और स्मॉल टी कितना है वन बटे फोर। ये इस फॉर्मूला से भी निकाल सकते हैं। पनेट के अलावे ये दूसरा फॉर्मूला भी है। टू डिटरमाइन द जीनोटाइप. और जीनोटाइप चूँकि ये स-, अंतर करना ऐसे बाहर से मुश्किल होता है, फिनोटाइप सेम होता है लंबे वाले का, तो उसका क्या तरीका है, तो स्मॉल वाले का निकालेंगे फिर बड़े वाले का देखेंगे। Mendel self pollinated, self pollination किया the F two plants and found that F two generation में सेल्फ पॉलिनेशन कराया, and found that dwarf F two plant continued to generate dwarf plants in F three and F four generation. इसमें ड्वार्फ प्लांट के गो है एफ टू जनरेशन में, छोटा वाला के गो है, एक गो है। इसको अपने बीज से ही सेल्फ पॉलिनेशन कराया गया। तो ट्रू ब्रीडिंग का क्या पहचान है कि जैसे वो ट्रू ब्रीडर जो था उसको कितनों बार सेल्फ पॉलिनेशन करते रहेगा जनरेशन टू जनरेशन, वो बच्चा उसका एक जैसा होगा, पौधा एक जैसा होगा, क्योंकि यही दोनों अलग होगा फिर यही दोनों मिलेगा, तो अंतर कहाँ आएगा, अंतर नहीं ना आएगा। तो ये F two, F three, F four सब जनरेशन में जब एक जैसा छोटा-छोटा ही ड्वार्फ प्लांट ही रहा तो सिद्ध हो गया कि उसमें दोनों छोटा ही है, उसमें कुछ और है नहीं, नहीं तो और पता चलता अलग होता। यही कह रहा है ये कि मेंडल ने सेल्फ पॉलिनेटेड किया किसको, द एफ टू प्लांट को, एंड फाउंड क्या पाया, दैट कि dwarf F two plant, dwarf F two plant जो है वो कोना वाला कंटिन्यूड, वो कंटिन्यू रहा एक जैसा, कैसा, टू जनरेट ड्वार्फ प्लांट्स, वो जनरेट कर रहा था ड्वार्फ प्लांट को ही। कब, कितना दिन तक देखा, एफ थ्री में भी देखा इसका बच्चे में, फिर उसके बच्चे में भी देखा, एफ फोर जनरेशन में भी देखा, तो तीन चार जनरेशन तक देखा, देखा कि सब एफ छोटा छोटा ही हो रहा है, तो इसका मतलब इसमें कोई मिश्रण नहीं है। तो ये आसान हो गया। कैसे पता करेंगे, सेल्फ पॉलिनेशन के थ्रू। ही कंक्लूडेड that, उन्होंने निष्कर्ष निकाला, the genotype of the dwarf plant was homozygous. Dwarf plant का जो जीनोटाइप है वो होमोजाइगस है, एक समान है, मतलब दोनों स्मॉल टी स्मॉल टी है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे कि ये कैपिटल टी दोनों और एक कैपिटल टी स्मॉल टी में कैसे डिफरेंस लाया जाता है, उसके लिए क्या प्रोसेस है, उसका क्या नाम है। उसका नाम है, बता देते हैं, टेस्ट क्रॉसिंग। क्या नाम है उसका? Test crossing. उसको अगले वीडियो में देखेंगे।